पूंच में आज एक कारीक्रम का आईवोजिन किया इस कारीक्रम में नौजवानों ने ब्लड डोनेट किया उनका कहना है कि हमारा खून हमारे जो वीव बहादुर जवान सीमा पर हमारी रक्षा कर रहे हैं उनके काम आईगा पूंच में बनाया जा रहा है और बार्डर के हलात को देखते हुए इस वार जवानों ने इसमें ब्लड डोनेट करने का फैसला किया है जवानों के लिए जवानों के लिए क्लाडर कर रहे हैं और बड़ चड़ के इसमें इससार ले रहे हैं किसी किसम कावी में डर नहीं है और जैसे शीद भगत सिंग उनको आज भी जो है जाद किया जा रहा है अपना खूर का एक कत्रा देने के लिए जो आज का इसमें आज के दिन राजगुरू शुकदेव और बगत सिंग जी को शहीद किया गया था फांसिदी गई थी उन्होंने देश की अजादी के लिए अपनी जाने कुरान की तो इस उपलक्ष में विश्विंदू परिशद और बजरंग दल की और से एक कारिकरम रखा गया है जिसमें हम बलड डोनेशन केम्प रखा है हमने हम देश के जवानों के लिए यहां बलड डोनेट कर रहे हैं तो तकरीबन 40 जवान जो हैं इस वकट बलड देने के लिए यहां पर मौझूद है और एक लिस्ट जिसमें हमने और जवानों का जो बलड वगएरा है वो चेक करना है तो किसी भी वकट कोई भी आपता हो तो उस समय हम बलड देने के लिए तयार हैं तो इन शहीदों की शादू की वज़ा से आज हमारा देश जो है हम चल रहा है और हम यहां तक पहुचे हैं उन्हें एक शरदांजली देने के लिए यह कारिकर्म रखा गया है जैसी राम जैसे की पुच डिस्टिक के बॉडर लाइन पे आज बजरंग दल और विश्ण दूपरचद ने एक ब्लेड दोनेशन कैम्प का और्गनाज़ किया है 23 मार्च का दिन हमारे शहीदू का दिन है आज वह हम सेलिपेट करते हुए यहां पे बजरंग दल और विश्ण दूपरचद अपना ब्लेड दोनेशन एक कैम्प रखाया है जिसमें हमारे यह खून देना है और उसके बाद यह ब्लेड दोनेशन कैम्प रहेगा यह खून हम स्पेशली जो हमारे बॉडर लाइन पे आए दिन जो फाइरिंग हो रही है उस पे जो हमारे जो जुवां शिहीद हो रहे हैं यह ब्लेड डोनेशन कैम्प अम उनके लिए और गनेश कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि जो बादर लाइन पे लोग जखते हैं